गद्य कावे का शीर्शक रूप लेखक आचारे चतोसेल शास्त्री जी वाचक अमिद पांडे उस रूप की बात मैं क्या कहूं? काले बालों की रात फैल रही थी और मुख चंद्र की चांदमी छिटक रही थी उस चांद्नी में वह खुला धरा था, सोने के कल्सों में भरा हुआ था जिनका मुँख खूब कसकर बंद रहा था, फिर भी महक भूट रही थी उस पर आट दस चंपे की कलिया किसी ने डाल दी थी, भोरे भीतर गुसने की जुगत सोच रहे थे मदन कमान लिये खड़ा रखा था, उसका सहचर यौवन अलकसाया पड़ा था, ना उसे भूख थी न प्यास छका पड़ा था मैं बड़ा प्यासा था, हार कर आ रहा था, शरीर और मन दोनों चुटिले हो रहे थे कलेजा उबल रहा था, और रिदय जुलस रहा था, मैं अपनी राह जा रहा था, मुझे आशा न थी की बीच में कुछ मिलेगा, पर मिल गया सहियों की बात देखो कैसी अद्भुत हुई, और समय होता तो मैं उधर नहीं देखता मैं क्या बिकारी हूँ, या नदीदा हूँ जो रहा चलते रस्ते पड़ी वस्तु पर मन चलाऊं, पर वह अवसर ही ऐसा था प्यास धड़पा रही थी, गर्मी मार रही थी, और अत्रिप्ती जला रही थी मैंने कहा, जरा सा इसमें मुझे मिलेगा, भूल गया, कहा कहां, कहने की नौबती नहीं आई कहने की इच्छा मात्र थी, पर उसी से काम सिद्ध हो गया उसने आचल में झान कर प्याले में ओडेला, एक डली मुसकान की मिश्री मिलाई और कहा, लो, फिर भूल गया कहा सुना कुछ नहीं, आचल में झान, प्याले में डाल कर मिश्री मिला कर सामने धर दिया चमपे की कलियां उसमें पड़ी थी, महक फूट रही थी मैं ऐसी उदासीनता से किसी की वस्तो नहीं लेता हूँ पर महक ने मार डाला, आत्मसम्मान, सब्यता, पद मर्यादा सब भूल गया कलेजा जल रहा था, जीव एंट रही थी, कौन विचार करता मैंने दो कदम बढ़कर उसे उठाया, और खड़े-खड़े ही पी गया जी हाँ, खड़े ही खड़े पर प्याले बहुत छोटे थे, बहुत ही छोटे उनमें कुछ आया नहीं, उस चमपे और चान्नी ने जो उसे स्षीतल किया था और उस मिश्री ने जो उसे मधुरा दिया था, उससे कलेजे में ठंड़क पड़ गई ऐसी ठंड़क न कभी देखी थी, न चकी इसके बाद मैं मूर्ख की तरह प्याला लिए उसकी ओर देखने लगा उसने कहा, और लोगे? मैंने कहा, बहुत ही प्यासा हूँ, और प्याले बहुत ही छोटे है तिस पर उनमें तूटना निकला हुआ है, इनमें आता ही कितना है, क्या और है? उसने कहा, बहुत है, पर भीतर है, घड़ों का मूँ खोलना पड़ेगा क्या बहुत प्यासे हो? सब्यता भाड में गई, कभी खातिरदारी का बोज किसी पर नहीं रखता था, पर आए सामने सदा संकोच से रहता था, पर उस दिन निरलज्ज बन गया मैंने ललचा कर कह ही दिया, बहुत प्यासा हूँ, क्या ज़ादा तकलीफ होगी? नहो तो जाने दो, इन प्यालियों में आता ही कितना है उसने कहा तो चलो घर, मार्ग में खड़े-खड़े क्यों, पास ही तो घर है मैं पीछे हो लिया, ढकना कोलते ही गजब हो गया लबा-लब था, गाट खोलने का एक हलका सा ही जटका लगा था, बस छलक कर बह गया समेटे न सिम्टा, उसने कहा, पीओ-पीओ, देखते क्या हो? देखो बहा जाता है, मिट्टी में मिला जाता है मेरे हाथ-पाउं पूल गए, मैंने घबडा कर कहा यह, इतना, इतना क्या मैं पी सकूँगा? यह तो बहुत है और क्या छानोगी नहीं? उसने कहा छानने में क्या धरा है? आप तो आप ही निर्मल है फिर तलचट किसको छोड़ोगे? पी जाओ सब इतने बड़े मर्द हो, क्या इतना नहीं पी सकते? मैंने जिजक कर कहा, और मिश्री? जरा सी मिश्री न मिलाओगी उसने हस कर कहा, मिश्री रहने भी दो ज्यादा मीठे होने से सब न पी सकोगे जी भर जाएगा, येलो नमक मिर्च चटपटा बना लो, फिर देखना इसका स्वाद इतना कहकर उसने जरायों और जरायों बुरक दिया वह नमक मिर्च काजल सा फिसा हुआ था बिजली की तरह चमक रहा था उसने सोयम मिलाया, सोयम बिलाया भगवान जाने क्या जादू था फिर जो होश गया है, अब तक बेहोश हूँ गत्य कावे का शीर्षक, रूप, लेखक, आचारे चतुर सेन शास्त्री जी, वाचक, आमित पांडे जादू